हेलो व्यूअर्स, पिछले वीडियोस को आप लोगों ने सराहा। पिछला जो मेरा वीडियो था वो number system पे था। मैंने ऑलरेडी जो है number system पे डिस्कशन कर दिया कि number system को दो भाग में बांटा गया है, पोजिशनल नंबर और नॉन पोजिशनल। पोजिशनल नंबर को हालांकि सिर्फ चार ही भाग में बांटा गया। कौन कौन सा है? डेसिमल नंबर है, बाइनरी है, ऑक्टल है और हेक्साडेसिमल है। लेकिन पिछले वीडियो में मैंने ये बताया कि number system में एक्चुअली बेस का काम होता है, तो बेस के हिसाब से आप चाहें तो number system को बहुत सारे नंबर्स में अलग अलग डिफरेंट number systems में बांट सकते हैं, जिसका कुछ एग्जांपल मैंने बेस 7, बेस 6 ऐसा कुछ करके एक डेमो दिया था। तो आज का जो मेरा मेन टॉपिक है, पिछले कुछ वीडियोस में मैंने डेसिमल से बाइनरी, डेसिमल से ऑक्टल, डेसिमल से हेक्साडेसिमल कन्वर्शन बताया था। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है बाइनरी से decimal conversion. ठीक है, कोई binary number है, देखिए जैसे ही दिमाग में बाइनरी वर्ड आए आप लोगों को पता हो जाना चाहिए कि इसका रेडिक्स, जिसको हम लोग बेस बोलते हैं, वो 2 होगा। और जब बेस 2 होगा तो binary number जिसका बेस 2 है वो दो ही डिजिट सपोर्ट करेगा, या तो 0 या फिर 1। इसके अलावा क्वेश्चन में अगर binary number में किसी क्वेश्चन में 0 1 के अलावा कोई तीसरा डिजिट यूज होता है तो वो नंबर ही, वो क्वेश्चन ही एक्चुअली गलत है। जैसे मैं टाइप 1, शुरू से मैं कहता आ रहा हूं कि टाइप 1 का जो क्वेश्चन होगा वो इंटीजर से रिलेटेड होगा। एक क्वेश्चन आपके सामने आता है कि आप ये बताइए कि 10110 बेस 2 है, इसका डेसिमल क्या होगा। ठीक है, तो वे नंबर 1 जो कि सब्जेक्टिव वे है, उन लोगों के लिए जो बीसीए की तैयारी कर रहे हैं, एमसीए का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जहां पे टाइम की पाबंदी नहीं है, वहां आपको बनाना होगा तो सब्जेक्टिव वे से बनाएंगे। तो एक चीज याद रखिएगा, गिनती हमेशा 0 से शुरू कीजिए। मैं यहाँ पे डिजिट्स का पोजीशन लिख रहा हूं, ठीक है, 0 1 2 3 4। हम लोग क्या करते हैं गलती कि हम लोग जो गिनती शुरू करते हैं वो 1 से करते हैं, ये गलत चीज है। गिनती हमेशा 0 से ही शुरू होनी चाहिए और इसका फार्मूला होता है डिजिट जो दिया हुआ है into 2 to the power position, ये आपका फार्मूला है। इसी में आगे के डिजिट को प्लस करते चलना है। तो हम बिल्कुल अपने लेफ्ट हैंड साइड से चलते हैं। देखिए ये 1 है, 1 into 2 to the power position क्या है उसका 4 है, plus 0 into 2 to the power 3 plus 1 into 2 to the power 2 plus 1 into 2 to the power 1 plus 0 into 2 to the power 0। चूंकि आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो आपको एक एक हिसाब से एक एक कैलकुलेशन करना होगा, डायरेक्ट कैलकुलेशन मत कीजिएगा। 1 into 16 plus 0 into 8 plus 1 into 4 plus 1 into 2 plus 0 into 2 to the power 0 1। एक चीज मैं बतलाना चाहूंगा, किसी भी नंबर पे पावर 0 होगा तो वो 1 हो जाएगा, ये एक पॉइंट है। किसी भी नंबर पे अगर निगेटिव में पावर होगा तो वो 1 बाई नीचे पॉजिटिव हो जाएगा, और अगर किसी भी नंबर में नीचे में निगेटिव होगा तो वो ऊपर जाके पॉजिटिव हो जाएगा। ये नियम है जो आप लोग नोट डाउन कर लेंगे वीडियो को पॉज करके, ठीक है। तो अब आते हैं रिजल्ट पे। 16 इंटू 1 16, 16 गुना 1 16 होता है, 0 गुना 8 0 होगा, प्लस 4 प्लस 2 प्लस 0। अब इसको ऐड कीजिए, 16 4 20 2 22, ये आपका डेसिमल नंबर हो गया, ये आपका आंसर हो गया। लेकिन सवाल है कि क्या अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो क्या आपके पास इतना वक्त है? नहीं। अगर है तो भी आप वक्त बचाना सीखिए ताकि दूसरे क्वेश्चंस पे उस वक्त को लगाया जा सके। तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है वे नंबर 2 का, ये मेरा ऑब्जेक्टिव वे है।
हम करेंगे कुछ नहीं, देखिएगा बहुत सिंपल सा टॉपिक है। दिया गया नंबर क्या है, 10110। देख लीजिए, मिला लीजिए, 10110, 10110। यहां से हम शुरू करते हैं 1 से, 1 2, 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, गुना कर रहे हैं, 4 8 16। ये क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ गुना कर रहे हैं 2 से। अब जिस भी नंबर के ऊपर 0 है उसको काट दीजिए और बाकियों को ऐड कर दीजिए। 16 4 20 और 2 22, बेस 10 हो गया आंसर। कितना आसान सा क्वेश्चन है, सॉल्यूशन कितना आसान हो गया आपका, सब्जेक्टिव वे भी हो गया, ऑब्जेक्टिव वे भी हो गया। इस पे आप लोग जो है डिफरेंट क्वेश्चन को लेकर के आप सपोज जैसे 255 एक डेसिमल नंबर है, आप इसका बाइनरी निकाल लीजिए और जो बाइनरी निकला आप खुद से उस बाइनरी को वापस डेसिमल में इस मेथड से या इस मेथड से, मैं तो चाहूंगा कि दोनों ही मेथड से आप निकाल लीजिए, तो आपको डेसिमल से बाइनरी कन्वर्शन का भी रिवीजन हो जाएगा और बाइनरी से डेसिमल का भी रिवीजन हो जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा कि आपका बनाया हुआ क्वेश्चन सही है कि नहीं है। ऐसे ही कुछ नंबर 195 बेस 10, इसका जो है क्या होगा, वापस कन्वर्ट कर लीजिएगा, मतलब इससे इसमें कन्वर्ट करना और इससे इसमें कन्वर्ट करना है। यही सिलसिला हर एक क्वेश्चन के साथ। मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं आप लोगों को, आप लोग घर में बैठ के अपने से प्रैक्टिस करेंगे। तो ये तो हो गया आपका टाइप 1 का, है ना। टाइप 1 में क्या है भाई, सिर्फ इंटीजर ही इन्वॉल्व होता है। अब मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि टाइप 2 का कन्वर्शन कैसे होगा। टाइप 2 फ्रैक्शनल नंबर होता है, होल नंबर नहीं होता है, पूर्णांक नहीं होता है, उसमें डेसिमल का भी कॉन्सेप्ट आता है। तो देखते हैं कैसे क्या होता है। अब जैसे आप देखें, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं टाइप 2 का। टाइप 2 ये आपका रियल नंबर है, ठीक है, ये आपका रियल नंबर है। आपके पास क्वेश्चन आता है 011 base 2। बताइए कि इसका डेसिमल क्या होगा। चलिए मैं पहले वे नंबर 1 से बनाता हूं जो कि आपका सब्जेक्टिव वे होगा। सब्जेक्टिव वे पोजीशन मैं लिख रहा हूं ऊपर में 0 1 2 3 और डेसिमल के इधर क्या हो गया -1 -2 -3। ये क्या है आपका? ये आपका पोजीशन है, दिए गए नंबर के डिजिट्स का पोजीशन है, है ना, position of digits in the given number. तो आप क्या करेंगे वे नंबर 1 में, यहां से चलते हैं 1 into 2 to the power 3 plus 0 into 2 to the power 2 plus 1 into 2 to the power 1 plus 0 into 2 to the power 0 plus 0 into 2 to the power -1। देखिए यहां पर डॉट के डेसिमल के दाहिने तरफ माइनस निगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है, plus 1 into 2 to the power -2 plus 1 into 2 to the power -3। अब इसको सॉल्व करते हैं। 1 इंटू 8 होगा ना, 2 to the power 3, 2 दूना 4 दूना 8 प्लस 0 इंटू 2 दूना 4 plus 1 into 2 plus 0 into 1। मैंने पहले ही बता दिया किसी भी नंबर में पावर 0 होगा उसका रिजल्ट 1 आएगा, प्लस 0 into 1 by 2 to the power 1। मैंने ये बताया था कि किसी भी नंबर पे अगर नेगेटिव पावर होगा तो वो नीचे 1 बाई पॉजिटिव पावर हो जाता है, plus 1 into 1 by 2 square plus 1 into 1 by 2 cube हो गया। अब आगे का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। चलिए 8 प्लस 0, चूंकि 0 से मल्टीप्लाई होगा गुना होगा तो 0 ही आएगा, प्लस 2 प्लस 0 प्लस, देखिए ये 0 इंटू 1 बाई 2 है, चलिए एक बार लिख लेते हैं, 0 into 1 by 2 plus 1 into 1 by 4 plus 1 into 1 by 8। इधर का जोड़ लेते हैं, 8 2 10 प्लस ये तो 0 हो गया क्योंकि 0 से मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस 1 बाई 4 प्लस 1 बाई 8, तो ये क्या हो गया 10 प्लस, अब इसका एलसीएम क्या होगा, एलसीएम लघुत्तम महा जो भी होता हो, तो इसका 8 होगा एलसीएम, आप लोग निकाल लेंगे। तो 4 दूना 8 या 2 हो गया प्लस 1, मतलब ये हो गया 10 प्लस 3/8। अब आप देखें 8 से भाग लगाते हैं 3 में, पॉइंट लगाया, यहाँ 0 बैठा, 8 तिया 24 बचा 6, 1 0 बैठा, 8 सते 56 बचा 4, 1 0 बैठा, 8 पचे 40, काम खत्म। मतलब ये हो गया आपका आंसर 10.375, जिसका बेस क्या होगा, 10 होगा। ये तो सब्जेक्टिव मेथड में और क्रिटिकल हो गया, ऐसा क्वेश्चन अगर ऑब्जेक्टिव मेथड में दे दे तब तो हालत खराब हो। तो इसके लिए देखिए वे नंबर 2 हम लोग देखते हैं, ऑब्जेक्टिव मेथड जो है कितना आसान है। ऑब्जेक्टिव वे दिया हुआ क्वेश्चन क्या है, 1010.011। देखिए इस तरफ गुना करना है 1 2 4 8, यहां मैं इंडिकेट कर रहा हूं कि मैंने इधर गुना 2 किया है। इस तरफ हम लोगों को भाग देना है 1/2, 1/4, 1/8। मैं यहां इंडिकेट कर रहा हूं कि मैं यहां पे बाई 2 कर रहा हूं। जिसके जिसके ऊपर 0 है उसको तो काट ही दिया मैंने, 8 और 2 10 बचा, प्लस उधर से 1/4 और प्लस 1/8 आया, मतलब कहीं ना कहीं आप घूम के यहीं पर चले आए हैं। ये आपका 10 प्लस ये 8 हो जाएगा, 2 प्लस 1 हो जाएगा, तो ये आपका 10 प्लस 3/8 हो जाएगा, जो फाइनली आपका 10.375 हो जाएगा। तो ये आपका कन्वर्शन हो गया बाइनरी, दिए गए binary number से डेसिमल नंबर का कन्वर्शन। ठीक है, अब आगे जो है कन्वर्शन तो 12, टोटल 12 तरह का कन्वर्शन होता है। तो मैं अब आप लोग इसको थोड़ा सा पॉज करके वीडियो देखेंगे, समझेंगे, 2 4 10 क्वेश्चन बनाएंगे, सबके पास क्वेश्चन बैंक होगा उससे डील करेंगे, है ना। खुद से क्वेश्चन भी आप ले सकते हैं जैसा कि मैंने पहले बताया। अभी एक देखिए फिर से कन्वर्शन आता है कि कोई नंबर दिया हुआ है बाइनरी में और आपको उसको कन्वर्ट करना है ऑक्टल में।
अगर आप इसके सब्जेक्टिव मेथड को देखें, टाइप 1 पहले है। टाइप 1 हमेशा इंटीजर के लिए होगा। इंटीजर का मतलब होल नंबर होता है, पूर्णांक, होल नंबर। चलिए मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं 10111 बेस 2, बताइए कि इसका ऑक्टल क्या होगा। अब वे नंबर 1 जो है वो थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, लंबा हो जाता है। वे नंबर 1 में क्या होता है, आपको पहले फेज में दिए गए binary number से आपको निकालना होता है ऑक्टल, सॉरी डेसिमल। ये पहला फेज है। तो ये तो मैंने पहले बताया। क्या करूंगा मैं, पोजीशन देखिए 0 1 2 3 4, यही पोजीशन है आपका, ये आपका पोजीशन है। तो मैं करूंगा 1 into 2 the power 4 plus 0 into 2 the power 3 plus 1 into 2 the power 2 plus 1 into 2 the power 1 plus 1 into 2 the power 0। तो क्या हो गया ये 1 into 16 plus 0 into 8 plus 1 into 4 plus 1 into 2 plus 1 into 1। किसी भी नंबर पे पावर 0 होता है तो वो 1 हो जाता है। तो आ गया 16 plus 0 plus 4 plus 2 plus 1। तो ये आपका ऐड हो गया, आ जाएगा 16 4 20 2 22 1 23। लेकिन ये जो 23 है ये आपका ऑक्टल नहीं है, ये आपका डेसिमल है। अब आपको इस डेसिमल नंबर को कन्वर्ट करना होगा ऑक्टल में, ठीक है। तो डेसिमल से ऑक्टल, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि किसी डेसिमल नंबर को ऑक्टल में कन्वर्ट करना है तो क्या करना होगा, 8 से भाग लगाना होगा। 2 मर्तबा लगेगा, 8 दूना 16, बचेगा 7। नीचे से उठाएंगे, ये 27 हो गया, ये आपका आंसर आ गया। लेकिन क्या इतना समय आपके पास है? आप बहुत आसानी से इसको बना सकते हैं। देखिए वे नंबर 2 से, चलिए यहां मैं वे नंबर 2 को एक्सप्लेन कर रहा हूं जो कि ऑब्जेक्टिव वे है, ठीक है। देखिए एक्चुअली आपको करना क्या है, आप बाइनरी से कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब 2 से कन्वर्ट कर रहे हैं, क्या चीज में, ऑक्टल में, मतलब 8 में। और ये सब लोगों को पता होगा कि 2 पर पावर 3 बराबर 8 होता है। इसको समझिए, इस लॉजिक को याद नहीं करना है। आपके पास नंबर क्या है, 1 0 1 1 1। तो 3 3 का ग्रुप बना लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज।
एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी जैसे घूमती है उसके अपोजिट डायरेक्शन में। हो सकता है कहीं पे 3 का ग्रुप नहीं बने, जैसे यहां नहीं बन रहा है, तो कोई बात नहीं है, 1 0 बैठा लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। अब आप इस 1 1 1 को अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा तो 1 1 1 ऑब्जेक्टिव मेथड से 1 2 4, कहीं 0 नहीं कटेगा नहीं, 4 2 6 1 7 आ जाएगा, तो ये आपका 7 आ गया। ठीक है, यहां से 7 कैसे आया, ये यहां एक्सप्लेन्ड है और पिछले वीडियोस में एक्सप्लेन्ड भी है। दूसरा नंबर आपका 0 1 0 है, चलिए 1 2 4, जिसके जिसके ऊपर 0 है वो कट गया, तो ये क्या आ गया आपका 2 आ गया। कितना आसानी से बन गया 2, बराबर हो गया 27 बेस 8 आंसर। तो आप ये जो दो अलग अलग हिसाब से कन्वर्ट कर रहे थे, आप डायरेक्ट 3 का पेयर लेके भी काम कर सकते थे। ठीक है, तो मैं ये चाहूंगा कि इस वीडियो को आप लोग देखें, इस पे प्रैक्टिस करें और वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अभी बाइनरी से ऑक्टल में जो है टाइप 2 बचा हुआ है, फिर बाइनरी से हेक्साडेसिमल भी बचा हुआ है, है ना, उसको अगले वीडियोस में जो है वो मैं बताऊंगा। प्लीज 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 ये सब देखें, सही से समझें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.